नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज की जो वीडियो होने वाले दोस्तों अपनी राजस्थान जीके से संबंधित होने वाले, जिसमें दोस्तों जितने भी प्रीवियस ईयर के अंदर के जो क्वेश्चन आए उन क्वेश्चनों की श्रृंखला के बारे में अपन डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है दोस्तों, मतलब कि राजस्थान की जन जनगणना से संबंधित टॉपिक है। इसका एक वीडियो अपन ने सुबह ही अपलोड कर दिया है और ये लास्ट वीडियो दोस्तों जनसंख्या से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे दो दो वीडियो अपने जनसंख्या से संबंधित, जिसके अंदर लगभग अपन सेवेंटी क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। एपिसोड नंबर कितना दोस्तों, सेवेंटी टू हो गया, ठीक है। तो देखते हैं कि आज का सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है। तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से वाक्य सही है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से वाक्य सही है। तो दोस्तों यहाँ पे कौन सा वाक्य सही है दोस्तों, तो यहाँ पे अपन चर्चा करते हैं। राजस्थान की जो राजस्थान की 24.9 प्रतिशत जनसंख्या नगरीय क्षेत्रों में रहती है। तो दोस्तों ये ऑप्शन अपना सही है, क्योंकि मतलब कि नौ चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत जनसंख्या नगरीय है और मतलब कि ग्रामीण कितनी हो जाएगी, पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत, ठीक है। पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत ग्रामीण हो जाएगी और चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत शहरी हो जाएगी, यानी कि नगरीय हो जाएगी। राजस्थान के शहरी क्षेत्रों का लिंगानुपात कितना है, तो शहरी क्षेत्रों का जो लिंगानुपात है नौ सौ चौदह है, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा, ठीक है। और अगले क्वेश्चन, अगले ऑप्शन की बात करें तो राजस्थान के अधिकतम बाल लिंगानुपात बांसवाड़ा जिले में है, पाया जाता है। तो सर्वाधिक जो लिंगानुपात है दोस्तों कौन से जिले में है, तो सर्वाधिक जो लिंगानुपात है दोस्तों मतलब कि शिशु लिंगानुपात की बात की गई है, ठीक है। तो शिशु लिंगानुपात सर्वाधिक कौन से जिले के अंतर्गत है, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, बांसवाड़ा का राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। बांसवाड़ा का ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा। तो बांसवाड़ा बांसवाड़ा का जो लिंगानुपात वो कितना, नौ सौ चौंतीस है, ठीक है। शिशु लिंगानुपात की बात की जा रही है यहाँ पे। और राजस्थान में सन 2011 से 2001 से लेकर 2011 एक ग्यारह के बीच में जनसंख्या घनत्व में 35 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में बढ़ोतरी हुई है। तो यहाँ पे ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ये ऑप्शन भी अपना सही है, ठीक है। तो डी ऑप्शन भी अपना सही है। 2001 से लेकर 2011 के मध्य जो जनसंख्या घनत्व में वृद्धि हुई दोस्तों वो कितनी हुई है, पैंतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो पहले अपने जो जनसंख्या घनत्व था दोस्तों कितना था, एक सौ पैंसठ था, ठीक है। जिसमें मतलब कि 2011 में कितना हो गया, दो सौ हो गया, ठीक है। तो पैंतीस प्रतिशत प्रति व्यक्ति, मतलब प्रति व्यक्ति की जनसंख्या घनत्व कितना हुआ, तो पैंतीस हो गया, ठीक है। तो ये चारों के चारों ऑप्शन सही होने वाले, ठीक है। तो चारों के चारों A B C D option सही किसके अंदर का देख रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए कोट के आधार पर दोस्तों सही कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों ये चार कोट दे गए दिए गए हैं, इनको मतलब कि पढ़ना है और सही जवाब देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि 2011 में कोटा जिले में साक्ष कोटा जिले ने छिहत्तर पॉइंट छः प्रतिशत साक्षरता अंकित की है, तो ये पहला ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। कोटा जिले की सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वो कितनी है? छिहत्तर पॉइंट छः प्रतिशत है, ठीक है। और 2011 में जालोर की महिला साक्षरता दर न्यूनतम रही है, तो ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो जालोर में दोस्तों सर्वाधिक सबसे कम जो मतलब कि महिला साक्षरता रही है, तो ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो जालोर की जो महिला साक्षरता प्रतिशत है वो कितनी है दोस्तों? अड़तीस प्रतिशत है, ठीक है। अड़तीस प्रतिशत जालोर की महिला साक्षरता है, ठीक है। और बीकानेर में दोस्तों, बीकानेर जिले में 2011 में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अंकित की गई है, तो दोस्तों ये ऑप्शन अपना क्या सही है क्या? तो इस ऑप्शन की बात करें दोस्तों, ये ऑप्शन अपना गलत होने वाला है, ठीक है। तो ये ऑप्शन मतलब कि नहीं, ये ऑप्शन भी अपना सही है, ठीक है। तो न्यूनतम मतलब कि जो जनसंख्या घनत्व अंकित की गई वो किसकी है? तो दोस्तों अपना ये सी ऑप्शन गलत होने वाला है, ठीक है। सी ऑप्शन गलत क्यों है? तो यहाँ पे जो जो मतलब कि बीकानेर का जो जनसंख्या घनत्व वो कितना है दोस्तों? तो बीकानेर का जनसंख्या घनत्व कितना हो जाएगा अपना? बानवे, ठीक है, सॉरी अठहत्तर है। बीकानेर का जनसंख्या कितना? अठहत्तर है। और बाड़मेर का कितना है? बानवे, ठीक है। और सबसे जो जनसंख्या घनत्व कितना किसका दोस्तों? जैसलमेर का है सत्रह, ठीक है। तो यहाँ पे बीकानेर का जनसंख्या कितना? अठहत्तर है, तो ये सबसे कम नहीं है, ठीक है। तो बीकानेर का ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा। और 2011 में राजस्थान की दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर 21.3 प्रतिशत की वृद्धि दर हुई, तो ये ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि 2011 में जनसंख्या वृद्धि दर कितनी हुई? इक्कीस प्रतिशत, इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई दोस्तों। तो यहाँ पे मतलब कि पहला, दूसरा और चौथा ऑप्शन सही है, यानी कि सी ऑप्शन गलत होने वाला है। तो सी ऑप्शन किसके अंतर्गत नहीं है दोस्तों? तो सी ऑप्शन अपने सी ऑप्शन के अंतर्गत नहीं है, ठीक है। ए बी डी, यानी कि सी ऑप्शन में दोस्तों ए बी डी सही आंसर होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से जिले में तीस प्रतिशत दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर से उच्च दर्शाते हैं? तो यहाँ पे ऐसा कौन से जिले हैं दोस्तों मतलब कि तीस प्रतिशत से अधिक जनसंख्या वृद्धि दर दर्शाते हैं? तो जैसे बाड़मेर है दोस्तों, ठीक है, बाड़मेर और जैसलमेर है, ठीक है। तो यहाँ पे सी और मतलब कि बी, तो B C B C option किसमें दिख रहा है दोस्तों? डी ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। तो बाड़मेर की कितनी है? बत्तीस पॉइंट पाँच है और जैसलमेर की कितनी है? इकतीस पॉइंट आठ प्रतिशत, ठीक है, इकतीस पॉइंट आठ आठ प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या घनत्व के संदर्भ में निम्नलिखित में से राजस्थान के जिलों का अवरोही क्रम है। तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि जनसंख्या घनत्व के अकॉर्डिंग दोस्तों अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। जनसंख्या घनत्व के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पे अवरोही क्रम यानी कि घटते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जन, जनसंख्या किसकी है? तो जनसंख्या घनत्व है दोस्तों सबसे ज़्यादा जयपुर की है, ठीक है। उसके बाद भरतपुर की है, फिर दौसा है, फिर अलवर है, ठीक है। तो भरतपुर का पाँच सौ पचानवे है, भरतपुर दोस्तों जयपुर का तो पाँच सौ पचानवे है और भरतपुर का पाँच सौ तीन है। और दौसा की बात करें तो दौसा का कितना हो जाएगा दोस्तों?
दौसा का है चार सौ छिहत्तर, ठीक है। दौसा का कितना हो जाएगा? चार सौ छिहत्तर है। और अलवर की बात करें दोस्तों, अलवर का कितना हो जाएगा? तो अलवर का हो जाएगा चार सौ अड़तीस है, ठीक है। अलवर का चार सौ अड़तीस है, दोस्तों दौसा का कितना? चार सौ चौंतीस है, चार सौ चौंसठ है। और भरतपुर का कितना? पाँच सौ तीन है। और जयपुर का कितना है दोस्तों? पाँच सौ पचानवे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पे सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है जैसलमेर, जिसका 17 प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्नलिखित जिलों में समूह कौन कौन से जिलों का समूह है जो कि 2011 में जनसंख्या घनत्व न्यूनतम अंकित करता है? तो यहाँ पे दोस्तों कौन से जिलों का समूह जो कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अंकित करता है? तो जैसलमेर सबसे कम अंकित करता है, उसके बाद बीकानेर है और फिर बाड़मेर है। तो बीकानेर का कितना है? सत्रह है। और बीका सॉरी जैसलमेर का कितना? सत्रह है। और बीकानेर का कितना? अठहत्तर है। और बाड़मेर का कितना है? नाइन्टी टू यानी कि बानवे है, ठीक है। 2011 में मतलब कि 2011 में राजस्थान के कौन से जिले में 50 प्रतिशत से अधिक नगरीय जनसंख्या है? तो यहाँ पे दोस्तों दोस्तों 50 प्रतिशत से अधिक जनसंख्या नगरीय जनसंख्या कौन से जिले में? तो कोटा और जयपुर के अंतर्गत, ठीक है। कोटा के अंतर्गत 60 प्रतिशत है और जयपुर के अंतर्गत कितना? बावन प्रतिशत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 कौन सा जनगणना सर्वेक्षण था दोस्तों? तो दोस्तों दोस्तों ये 2011 वाला जो जनसंख्या जनगणना था दोस्तों, ये कौन सा सर, सर्वेक्षण था? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पंद्रहवा सर्वेक्षण था, ठीक है। लेकिन आज़ादी के बाद दोस्तों जो जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या जो सर्वेक्षण था वो कौन सा दोस्तों? सातवें नंबर की जनसंख्या थी दोस्तों, ठीक है। सातवें नंबर की जनसंख्या थी ये 2011 वाली। लेकिन लेकिन आठ सौ अठारह सौ बहत्तर से स्टार्ट हो गई अपनी जनसंख्या जनगणना, तो यहाँ पे मतलब कि पंद्रहवीं जनगणना थी। 2011 की जनगणना कौन सी होगी? पंद्रहवीं। आज़ादी के बाद कौन सी थी? सातवीं। राजस्थान में 2001 से लेकर 2011 के मध्य ग्रामीण जनसंख्या दर्शकीय वृद्धि दर प्रतिशत कितना हुआ? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि ग्रामीण जनसंख्या कितनी प्रतिशत वृद्धि दर हुई? तो 19 प्रतिशत दोस्तों ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या वृद्धि दर हुई है, ठीक है। 19 प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या वृद्धि दर हुई है। अगला क्वेश्चन देखिए, कथन दे रखे हैं, उनको पढ़ना और सही जवाब देना, ठीक है। राजस्थान में जनसंख्या का वितरण असमान है, तो दोस्तों ये बात सत्य है क्योंकि राजस्थान के प्रत्येक जिले जिले के अंतर्गत जनसंख्या का जो वितरण है वो मतलब कि कम ज़्यादा है, तो ये ऑप्शन अपना सही है, ठीक है। असमान नहीं है, असमान है, ठीक है, यानी कि समान नहीं है। राज्य में जलवायु तथा उच्चावचीय कारणों की विविधि विविधता पाई जाती है, तो ये बात भी सत्य है क्योंकि राजस्थान में जलवायु और उच्च उच्चावचीय जो कारक है दोस्तों, मतलब कारण है दोस्तों, ये सबसे अधिक पाया जाता है, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों ऑप्शन अपने सही होने वाले, ए और एस और आर दोनों सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सा है? तो यहाँ पे दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें तो इक्कीस पॉइंट इकतीस प्रतिशत ये ऑप्शन अपना सही है। और लिंगानुपात की बात करें दोस्तों एक हज़ार महिला प्रति हज़ार पुरुष। तो दोस्तों यहाँ पे महिलाओं के अंतर्गत नहीं होता, तो यहाँ पे एक हज़ार पुरुषों के अंतर्गत जो महिलाओं की संख्या होती है, यहाँ पे महिला होनी चाहिए, तो एक हज़ार पुरुषों के अंतर्गत महिलाओं की जो जनसंख्या होती है वो लिंगानुपात कहलाती है, ठीक है। तो ये ऑप्शन अपना गलत होने वाला है, ठीक है। और कुल साक्षरता प्रतिशत दोस्तों राजस्थान की कुल साक्षरता प्रतिशत कितनी है? छियासठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत है, ठीक है। और राजस्थान का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किसका? जय जयपुर का है, जो कि कितना? पाँच सौ पचानवे, ठीक है, पाँच सौ पचानवे राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अपना बी ऑप्शन गलत होने वाला है, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा। राजस्थान की जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन से जिले की जनसंख्या उसके अवरोही क्रम में है दोस्तों? तो यहाँ पे अवरोही क्रम में जनसंख्या की बात की जा रही है, तो यहाँ पे दोस्तों सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी है? तो जयपुर की है, ठीक है, जयपुर की जनसंख्या सबसे अधिक है। उसके बाद दोस्तों किसकी हो जाएगी? तो उसके बाद अपना राइट आंसर क्या होने वाला दोस्तों? जोधपुर है, ठीक है, जोधपुर है, फिर अलवर है, फिर नागौर है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जयपुर, फिर जोधपुर, अलवर और नागौर है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में वर्ष दो हज़ार उन्नीस, उन्नीस सौ एक से लेकर 2011 के मध्य किस जनगणना वर्ष में न्यूनतम लिंगानुपात रहा दोस्तों? तो यहाँ पे मतलब कि 1901 से लेकर 2011 के मध्य सबसे कम जनसंख्या लिंगानुपात कौन से वर्ष में रहा है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर, राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1921 में दोस्तों सबसे कम लिंगानुपात रहा है, ठीक है, 1921 में सर्वाधिक कम लिंगानुपात रहा है, तो वो कितना है दोस्तों? तो यहाँ पे मतलब कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? अभी वर्तमान में तो अपना लिंगानुपात है 928, ठीक है, 928 अपना वर्तमान में लिंगानुपात है। तो 921 दो उन्नीस सौ इक्कीस में दोस्तों लिंगानुपात कितना था? तो उन्नीस सौ इक्कीस में जो लिंगानुपात था दोस्तों आठ सौ छियानवे था, ठीक है, आठ सौ छियानवे लिंगानुपात था उन्नीस सौ इक्कीस के अंतर्गत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुष कार्य सहभागिता कितनी है? तो यहाँ पे 2011 के अनुसार जो मतलब कि पुरुषों की जो साक्षरता, जो कार्य, कार्य सहभागिता कितनी है दोस्तों? तो कार्य सहभागिता है अपने 50 से लेकर तिरपन प्रतिशत के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे इक्यावन पॉइंट आठ प्रतिशत के लगभग मतलब कि ये पुरुषों की कार्य सहभागिता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सबसे कम लिंगानुपात किस जिले में रिकॉर्ड किया गया है? तो यहाँ पे दोस्तों सबसे कम लिंगानुपात कौन से जिले में रिकॉर्ड किया गया है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? 49 के अंतर्गत। तो ए ऑप्शन यहाँ पे अपना धौलपुर राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। धौलपुर का सबसे कम लिंगानुपात है वो कितना है? तो यहाँ पे आठ सौ छियालीस है, ठीक है, आठ सौ छियालीस लिंगानुपात सबसे कम धौलपुर का है। उसके बाद किसका दोस्तों? करौली का, ठीक है, जैसलमेर का, ठीक है। जैसलमेर आता है धौलपुर के बाद, तो धौल जैसलमेर का कितना हो जाएगा? जैसलमेर का है आठ सौ बावन, ठीक है, और धौलपुर का कितना है? आठ सौ छियालीस।
2011 के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत कितना है? तो दोस्तों 2011 के जन जन, जनगणना के अनुसार जो ग्रामीण प्रतिशत कितना है, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत, ठीक है। और जो शहरी जनसंख्या घनत्व कितना, शहरी जनसंख्या प्रतिशत कितना? चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत, ठीक है। शहरी जो जनसंख्या प्रतिशत वो कितना? चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत। ग्रामीण कितना हो जाएगा? पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत। एक दिए हुए भौगोलिक क्षेत्र में एक वर्ष में प्रति हजार जीवित जन्म जन्म जो शिशु होते हैं और एक वर्ष में इससे कम आयु के जो बच्चे मर गए हैं वो मतलब कि क्या कहलाता है? तो यहाँ पे दोस्तों एक वर्ष में मतलब कि जीवित बच्चे जितने जन्म ले रहे हैं उसी वर्ष में दोस्तों मतलब कि उतने ही बच्चे मतलब कि या फिर बच्चे मर जाते हैं तो वो जो मृत्यु दर होती है वो क्या कहलाती है? तो शिशु मृत्यु दर कहलाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से राजस्थान का सबसे देश में स्थान कौन सा है? तो जनसंख्या घनत्व की बात की जा रही है, ठीक है। जनसंख्या घनत्व के अकॉर्डिंग दोस्तों अपने राजस्थान का स्थान कौन सा? अट्ठारहवां, ठीक है। जनसंख्या घनत्व के अकॉर्डिंग अपने राजस्थान का स्थान कौन सा हो जाएगा? अट्ठारहवां है। लेकिन जनसंख्या के अनुसार, जनसंख्या के अनुसार स्थान कौन सा हो जाएगा? सातवां स्थान है, ठीक है। सातवां स्थान है जनसंख्या के अकॉर्डिंग, लेकिन घनत्व के अकॉर्डिंग कितना हो जाएगा? अट्ठारहवां हो जाएगा, ठीक है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार, जनसंख्या के अनुसार राजस्थान की कुल तीन करोड़ श्रम शक्ति में कितने बेरोजगार व्यक्ति अंकित किए गए? तो यहाँ पे 2011 की जनगणना के अनुसार तीन करोड़ जो श्रम शक्ति है दोस्तों, इसमें कि कितने प्रतिशत मतलब कि कितने बेरोजगार व्यक्ति अंकित किए गए? तो यहाँ पे तैंतीस लाख है जो कि बेरोजगार अंकित किए गए, ठीक है, अंकित किए गए। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार राजस्थान की साक्षरता दर कितनी है? तो राजस्थान की साक्षरता प्रतिशत कितनी है दोस्तों 2011 में? छियासठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में जनसंख्या प्रवृत्तियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक बार आप सारे क्वेश्चनों को पढ़ते हैं, आंसर मतलब कि जो ऑप्शन है इनको पढ़ते हैं। तो राज्य में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2011 के मध्य नौ पॉइंट सत्तानवे प्रतिशत घटी है। तो ये ऑप्शन अपना गलत होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे जो जनसंख्या प्रतिशत घटी है वो कितनी घटी है? सात प्रतिशत, ठीक है, सात प्रतिशत लगभग घटी है। तो ये ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा, ठीक है। राज्य में जनसंख्या घनत्व दो हज़ार उन्नीस सौ एक से लेकर 2011 के दौरान जनसंख्या में मतलब कि कितनी प्रतिशत, कितना गुना बढ़ा है? तो छः गुना बढ़ा है। तो ये ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन अपना सही हो जाएगा।
इसके बाद दोस्तों मतलब तीसरा ऑप्शन है, तीसरे ऑप्शन को पढ़ते हैं। तो तीसरे ऑप्शन की बात करते हैं यहाँ पे, राज्य में लिंगानुपात की प्रवृत्ति दो उन्नीस सौ एक से लेकर 2011 के दौरान समान रही है। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब कि सम्मान नहीं रही है, ठीक है। तो इस सम्मान नहीं है तो ये ऑप्शन भी अपना गलत हो जाएगा। पहला ऑप्शन गलत है, तीसरा भी गलत है। राज्य में साक्षरता उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 2011 में दोस्तों कितना गुना हुआ? तो आठ गुना हुआ, ठीक है। आठ गुना ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा, यानी कि दूसरा और चौथा ऑप्शन अपना सही है, ठीक है। दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा किसके अंदर दिखा रहा है दोस्तों? पहले ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी व्याख्या व्याख्या है जो कि सत्य है? तो कौन सी व्याख्या है जो कि सत्य है? तो यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों मतलब कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या कितनी है? छः पॉइंट छियासी करोड़, ठीक है। तो छः पॉइंट छियासी करोड़ लगभग है दोस्तों ये छः पॉइंट छियासी करोड़, तो ये ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो छः करोड़ लगभग पिचासी हज़ार पिचासी हज़ार है तो लगभग कितना हो जाएगा? तो छः पॉइंट छियासी करोड़ है, ठीक है। तो ये ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। शुद्ध घरेलू उत्पाद के आधार पर स्थिर मूल्यों 2004-5 में गणना करने पर राज्य में सर्वाधिक वृद्धि दर आठवीं योजना में हुई दोस्तों, ठीक है। तो ये ऑप्शन सत्य है, ठीक है। 2004-5 में दोस्तों मतलब कि आठवीं पंचवर्षीय योजना थी, इसमें मतलब कि शुद्ध घरेलू आधार पर मतलब कि सर्वाधिक वृद्धि दर हुई है, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी अपना सत्य है, ठीक है। तो पहला और दूसरा दोनों दोनों ऑप्शन सत्य है। तो देखते हैं कि कौन से ऑप्शन में दिखा रखा है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन में दिखा रखा है कि दोनों ऑप्शन सत्य है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा मिलाप सही है दोस्तों? तो यहाँ पे जोड़ों का मिलान करना है और देखते हैं कि सबसे मतलब कि उच्च सही ऑप्शन कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं मतलब कि राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है। तो राजस्थान का जनसंख्या घनत्व है दोस्तों अपना 200, ठीक है, 200 है लगभग, मतलब कि 201 को भी सही माना जाता है। तो 201 भी सही ऑप्शन है और 200 भी सही है, लेकिन प्रायोरिटी किसको देनी है? तो 200 को देनी है। यहाँ पे मतलब कि इसको भी सही माना गया है, तो दो हज़ार दो सौ एक भी सही है। उसके बाद दोस्तों राजस्थान में पंचायती राज की शुरुआत शहर नागौर से हुई, तो ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा, ठीक है। तो राजस्थान में जो पंचायती राज की शुरुआत कहाँ से हुई? नागौर में हुई। कब हुई दोस्तों? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बगदरी गांव से शुरुआत की थी दोस्तों, ठीक है। बगदरी गांव से शुरुआत हुई की थी पंचायती राज की, ठीक है, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसका उद्घाटन किया। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान में भारत का दूसरा स्थान है। तो यहाँ पे दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? राजस्थान का पहला स्थान है, ठीक है। तो ये ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा, केवल ए और बी ऑप्शन सही है, यानी कि ए, ए ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2011 में राजस्थान में नगरीय जनसंख्या प्रतिशत था, तो नगरीय जनसंख्या प्रतिशत कितना था? चौबीस पॉइंट नब्बे प्रतिशत, ठीक है। और ग्रामीण कितना था? पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत।
2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के निम्न में से कौन से जिले में 500 से अधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि 500 से अधिक जनसंख्या घनत्व किसका है? एक तो जयपुर का है, जयपुर का है और मतलब कि एक भरतपुर का है, ठीक है। जयपुर का कितना? पाँच सौ पचानवे और भरतपुर का कितना? 503 है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जनगणना वर्ष में सर्वाधिक जनसंख्या दशकीय वृद्धि दर अंकित की गई है? तो यहाँ पे कौन से वर्ष में सर्वाधिक जनसंख्या वर्ष अंकित की गई है? तो यहाँ पे बस यो अपना उन्नीस सौ इक्यासी के अंतर्गत, ठीक है। तो उन्नीस सौ इक्यासी में जो जनगणना हुई दोस्तों, इसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि दर हुई है, ठीक है। तो ये सरकार किसकी थी दोस्तों? इंदिरा गांधी सरकार के समय मतलब कि सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर हुई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न जोड़ों का विलाप मिलाप कीजिए। तो यहाँ पे कौन सा जोड़ा है जो कि मिलान मिलान करते हैं? तो केंद्रीय मरु अनुसंधान संस्थान यानी कि काजरी कहाँ पे? तो काजरी है दोस्तों अपने जोधपुर के अंतर्गत, ठीक है। जोधपुर के अंतर्गत काजरी है, जिसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनसाठ के अंतर्गत, ठीक है। और 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर कौन सा? तो सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर हो जाएगा जयपुर। 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर सबसे अधिक है, तो साक्षरता दर किसकी है? तो साक्षरता दर अपने कोटा की है, ठीक है। और 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या घनत्व किसका है? तो जैसलमेर का हो जाएगा, ठीक है। जैसलमेर है यहाँ पे चौथे ऑप्शन में। तो पहले की पहले से दोस्तों देखते हैं, पहले में कौन सा है? तीसरा। पहले में तीसरा है, दूसरे में कौन सा हो जाएगा? दूसरे में दूसरा है। और तीसरे की बात करें, तीसरे में कौन सा हो जाएगा? पहला हो जाएगा। और चौथे के अंदर चौथा हो जाएगा, यानी कि तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, बी बी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात जिला कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 63 के अंतर्गत सर्वाधिक लिंगानुपात है दोस्तों डूंगरपुर का, ठीक है। सर्वाधिक लिंगानुपात किसका हो जाएगा? डूंगरपुर का है दोस्तों। कितना है? तो नौ सौ चौरानवे, ठीक है। नौ सौ चौरानवे लिंगानुपात होने वाला है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों राजसमंद का आता है। राजसमंद का कौन सा हो जाएगा? नौ सौ बीस, नौ सौ नब्बे, सॉरी नौ सौ नब्बे यहाँ पे राजसमंद का है, ठीक है। तो यहाँ पे सर्वाधिक लिंगानुपात किसका? डूंगरपुर का है, नौ सौ चौरानवे। राजसमंद का कितना हो जाएगा? नौ सौ नब्बे। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे सुमेलित करते हैं दोस्तों, मतलब कि सबसे पहले अपन बात करते हैं तो एक जिला है और जनसंख्या घनत्व है, ठीक है। तो जोधपुर का जो जनसंख्या घनत्व कितना है? तो जोधपुर का जनसंख्या घनत्व है एक सौ इकसठ है, ठीक है। और उसके बाद भरतपुर की बात करें तो भरतपुर का कितना हो जाएगा? पाँच सौ तीन है, ठीक है। अब अजमेर और कोटा रह गया, तो अजमेर और कोटा की बात करें दोस्तों, कोटा का है नौ सौ चौहत्तर, ठीक है, तीन सौ चौहत्तर है। और अजमेर की बात करें दोस्तों, अजमेर का कितना हो जाएगा? तीन सौ पाँच हो जाएगा।
तो यहाँ पे मिलान करते हैं तो कोटा जोधपुर वाला कौन सा हो जाएगा? जोधपुर में चौथा ऑप्शन है, चौथा है। और कोटा की बात करें तो कोटा के अंतर्गत कौन सा हो जाएगा? तीसरा है। और अजमेर की बात करें अजमेर में हो जाएगा दूसरा, और भरतपुर की बात करें तो पहला हो जाएगा, ठीक है। तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक यहाँ पे डी ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या घनत्व का सूत्र क्या होता है? तो जनसंख्या घनत्व का सूत्र होता है कुल जनसंख्या के कुल जनसंख्या होती है उसके अंतर्गत मतलब कि कुल क्षेत्रफल के अंदर मतलब कि कुल कुल जनसंख्या का भाग दे देते हैं, ठीक है, जनसंख्या घनत्व आ जाता है, ठीक है। कुल जो क्षेत्रफल होता है उसके अंतर्गत कुल जनसंख्या का भाग देने पर जनसंख्या घनत्व का सूत्र आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार भारत एवं राजस्थान में जो कुल श्रमिकों का सीमांत श्रमिकों का प्रतिशत कितना है? तो यहाँ पे जो प्रतिशत है दोस्तों सीमांत श्रमिकों का, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का, भारत एवं राजस्थान का, ठीक है। भारत का जो सीमांत प्रतिशत वो कितना है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 68 के अंतर्गत। तो जो भारत का है दोस्तों, भारत का तो कितना हो जाएगा? भारत का चौबीस पॉइंट चौबीस पॉइंट आठ प्रतिशत, ठीक है। और राजस्थान का जो सीमांत श्रमिकों का जो प्रतिशत वो कितना है? उनतीस प्रतिशत, ठीक है। उनतीस प्रतिशत अपने राजस्थान का मतलब कि सीमांत श्रमिकों का प्रतिशत है। और भारत का सीमांत प्रतिशत कितना हो जाएगा? चौबीस पॉइंट आठ प्रतिशत, ठीक है। सीमांत की बात की गई है, ठीक है। बाकी जो नॉर्मली देखा जाए तो मतलब कि राजस्थान का जो प्रतिशत वो कितना श्रमिक प्रतिशत, तो राजस्थान का श्रमिक प्रतिशत हो जाएगा तैंतालीस, ठीक है, तैंतालीस पॉइंट छः प्रतिशत हो जाएगा। और भारत का जो सीमांत वो मतलब कि टोटल श्रमिक प्रतिशत वो कितना है? उनतालीस पॉइंट आठ प्रतिशत, ठीक है। श्रमिकों का प्रतिशत कितना हो जाएगा? राजस्थान में तो तैंतालीस है और भारत के अंतर्गत कितना? उनतालीस है। लेकिन सीमांत श्रमिकों का प्रतिशत कितना है? तो भारत में तो चौबीस हो जाएगा और राजस्थान में कितना है? उनतीस प्रतिशत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का स्थान है, तो राजस्थान का स्थान कौन सा हो जाएगा? तो राजस्थान का स्थान दोस्तों यहाँ पे जो आंसर माना गया है ये क्वेश्चन है 2011 का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पुराना हो गया, तो यहाँ पे जो आंसर माना गया आठवां है, लेकिन वर्तमान में जो राजस्थान का स्थान कौन सा हो गया? सातवां है, ठीक है। जैसे ही आंध्र प्रदेश से दोस्तों मतलब तेलंगाना अलग हुआ अलग हुआ तो यहाँ पे अपने राजस्थान का जो स्थान है दोस्तों जनसंख्या के मामले में सातवां हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से 2011 में जनगणना के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या के संबंध में सही कथन कौन सा है? तो यहाँ पे बच्चों का लिंगानुपात कितना, तो आठ सौ अट्ठासी ये ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। महिला साक्षरता के साक्षरता की बात करें तो ये दोस्तों बावन पॉइंट एक प्रतिशत ये ऑप्शन भी अपना सही हो जाएगा। अनुसूचित जाति की जनसंख्या प्रतिशत कितना है? तो अनुसूचित जो जनजाति है दोस्तों इसकी प्रतिशत कितनी है? तेरह प्रतिशत होने वाली है यहाँ पे, मतलब कि तेरह प्रतिशत होने वाला, तो ये ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा, ठीक है।
और नगरीय जनसंख्या की बात करें तो नगरीय जनसंख्या कितनी है, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा, ठीक है। नगरीय जनसंख्या कितनी है, चौबीस पॉइंट एक प्रतिशत, ठीक है, चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत, ठीक है। तो नगरीय जनसंख्या कितनी है, चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत, और ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत है। और जन जनजाति की जो मतलब कि प्रतिशत कितनी है, तेरह पॉइंट, ठीक है, तेरह पॉइंट कुछ है। और जनजाति के अलावा दोस्तों जाति की बात करें, अनुसूचित जाति, अनुसूचित अनुसूचित जाति कितनी प्रतिशत है, तो सत्रह प्रतिशत है, ठीक है। यहाँ पे मतलब कि एससी तो कितनी हो जाएगी, एससी सत्रह प्रतिशत है, और एसटी कितनी हो जाएगी, तेरह प्रतिशत, ठीक है। और यहाँ पे मतलब कि बाकी अपन चर्चा कर चुके हैं, तो यहाँ पे सी डी ऑप्शन गलत है, ए और बी सही है। ए और बी ऑप्शन किसमें दिख रहा है दोस्तों, ए और बी दोस्तों केवल ए ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। ए और बी ऑप्शन अपना सही होने वाला है। जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित को सुमेलित करना, यहाँ पे सुमेलित करते हैं तो यहाँ पे राजसमंद की बात करें तो राजसमंद में जो लिंगानुपात है दोस्तों कितना है, 920 है, ठीक है। और डूंगरपुर में कितना है, नौ सौ चौरानवे है। और पाली की बात करें तो नौ सौ सत्तासी हो जाएगा, और प्रतापगढ़ की बात करें तो आठ सौ नौ सौ तिरासी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहले के अंतर्गत कौन सा, पहले में हो जाएगा चौथा, ठीक है। और दूसरे के अंतर्गत कौन सा, पहला। पाली की बात करें तो तीसरा, और प्रतापगढ़ की बात करें दूसरा हो जाएगा। चार एक तीन दो, चार एक तीन दो, चार एक तीन दो, ये ऑप्शन अपना गलत है, चार एक तीन दो, ठीक है। तो चार एक तीन दो किसमें हो गया, बी ऑप्शन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का जिला 2001 से लेकर 2011 की अवधि में ग्रामीण जनसंख्या न्यूनतम प्रतिशत दशकीय वृद्धि परिवर्तन अंकित की गई है। तो ये क्वेश्चन वापस पढ़ लिया, मतलब कि 2001 से 2011 की अवधि में ग्रामीण जनसंख्या का न्यूनतम प्रतिशत, ग्रामीण जनसंख्या का न्यूनतम प्रतिशत कौन से जिले में हुआ दोस्तों, तो कोटा के अंतर्गत हुआ, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों अगर मतलब कि ग्रामीण की जगह पर नगरीय जनसंख्या का न्यूनतम प्रतिशत जो वृद्धि दर है वो कौन से जिले में हुआ, अपना डूंगरपुर के अंतर्गत, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ग्रामीण की बात की तो ग्रामीण के अंतर्गत कौन सा हो जाएगा, कोटा सही आंसर होने वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का जिला जहाँ मतलब कि 2001 से लेकर 2011 के अवधि के मतलब कि महिला जनसंख्या में अधिकतम प्रतिशत दशकीय वृद्धि दर अंकित की गई है। तो महिलाओं की सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पे बढ़ी है दोस्तों, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, 74 के अंतर्गत। तो महिलाओं की जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पे बढ़ी है, तो 74 में अपना राइट आंसर होने वाला है दोस्तों अलवर के अंतर्गत, ठीक है। अलवर में दोस्तों महिलाओं की संख्या सबसे अधिक बढ़ी है, ठीक है। तो महिलाओं की जो जनसंख्या है दोस्तों मतलब कि अपने राजस्थान में कितना प्रतिशत रखती है, तो राजस्थान में दोस्तों ये पाँच पॉइंट छत्तीस प्रतिशत अपने राजस्थान में महिलाओं का प्रतिशत रखती है, ठीक है। पाँच पॉइंट छत्तीस केवल अलवर है जो कि मतलब कि हिस्सा रखता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की पहली जातीय जनगणना प्रस्तावित है। तो दोस्तों राजस्थान की जो पहली जातीय जन जनगणना प्रस्तावित कब हुई? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एक नवंबर 2011, ठीक है, एक नवंबर 2011 को दोस्तों मतलब कि पहली जनजातीय जनगणना प्रारंभ हुई दोस्तों, ठीक है। पहली जातीय जनगणना कब प्रारंभ हुई? एक नवंबर 2011 को। तो ये थी दोस्तों अगर छोटी सी वीडियो, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी प्रत्येक वीडियो समय पर पहुंच सके। जो अगला टॉपिक होने वाला दोस्तों अपना ऊर्जा संसाधन से, ठीक है, ऊर्जा संसाधन का अगला टॉपिक है।